हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे Class 8 की worksheet number 12, जो कि 26 Aug 2021 की worksheet है और आज का हमारा सब्जेक्ट है Science. तो चलिए शुरू करते हैं। Children, what do you do if you feel like eating mangoes during winter season और if you feel like eating strawberries during summer season? तो हम जानते हैं कि मैंगो हमें कब मिलता है? समर में मिलता है। लेकिन अगर हम मैंगो को विंटर सीज़न में खाना चाहते हैं तो हमें क्या करना पड़ेगा? या फिर अगर स्ट्रॉबेरीज़ को हमें समर सीज़न में खाना है, जो कि नहीं मिलती हैं समर सीज़न में, तो हमें क्या करना होगा? तो देखते हैं इसका क्या सॉल्यूशन है। As we know that microorganisms are present almost everywhere and at all times, if they get proper conditions like heat and moisture, they grow very fast. तो अगर हम Microorganisms की बात करें तो ये हर जगह पे, पे प्रेजेंट होते हैं और अगर इन्हें प्रॉपर कंडीशन मिले, मतलब प्रॉपर हीट मिले, प्रॉपर मॉइस्चर मिले, तो ये कहीं पर भी बहुत अच्छे से, बहुत आसानी से और बहुत फास्ट तरीके से ग्रो कर सकते हैं। Contamination of food is a chemical process which changes the color, taste and smell of the food. तो कंटामिनेशन ऑफ फूड एक केमिकल प्रोसेस है और इस प्रोसेस के बाद जो फूड का कलर है वो चेंज हो जाता है, उसका टेस्ट भी चेंज हो जाता है और स्मेल भी फूड की चेंज हो चुकी होती है। To save food from microorganisms और contamination, we can use the following methods so that we can enjoy all kinds of fruits and vegetables and things made from them throughout the year. तो अब देखो ये Microorganisms फूड हमारा जो है उसको, उसको कॉन्टामिनेट करते हैं और ख़राब कर देते हैं कुछ ही समय में। तो हम बहुत सारे ऐसे फूड आइटम्स हैं जिसको कुछ समय तक तो रख सकते हैं, पर एक लिमिट के बाद हम उसको नहीं रख पाते हैं क्योंकि Microorganisms उन पे एक्ट करके उन्हें ख़राब कर देते हैं। पर अगर हमें ऐसा चाहिए कि जो फ्रूट्स या वेजिटेबल्स हमें समर में मिल रही हैं उसको हम विंटर में कंज्यूम करना चाहते हैं, या वो फूड एंड वेजिटेबल जो हमें फ्रूट्स एंड वेजिटेबल जो हमें समर में अवेलेबल नहीं हो पाती हैं उन्हें हमें समर में ही कंज्यूम करना है, तो हम क्या करेंगे? तो हमें we can use following methods. यहाँ पे कुछ मेथड्स बता रखे हैं जिनको हम यूज़ कर सकते हैं और हम पूरे साल जो भी फ्रूट्स या वेजिटेबल्स खाना चाहते हैं वो हमें मिल जाएगा किसी भी समय किसी भी सीज़न में। Measures to protect food from microorganisms, जिसको हम कहते हैं फूड प्रिजर्वेशन। तो इन Microorganisms को एक्टिव ना रखना, कुछ ऐसे मेथड्स अपनाना जिससे Microorganisms हमारे फूड को कॉन्टेमिनेट ना कर पाएँ और उसको ख़राब ना कर पाएँ। तो इन शॉर्ट हमारे फूड को Microorganisms से प्रोटेक्ट करने के मेथड को कहते हैं फूड प्रिजर्वेशन। तो इसके बहुत सारे मेथड होते हैं। पहला मेथड है chemical method. Some chemicals like sodium benzoate and sodium metadisulphite are used to check the growth of microorganisms. तो ये दो केमिकल्स हैं जिनको यूज़ करके हम Microorganisms के ग्रोथ को रोक सकते हैं। तो इस तरीके से अगर Microorganisms ग्रो ही नहीं करेंगे तो वो हमारे फूड आइटम्स को ख़राब भी नहीं कर पाएंगे। तो क्योंकि यहाँ पे केमिकल यूज़ हो रहे हैं तो इस मेथड को कहा जाता है केमिकल मेथड। सेकेंड है प्रिजर्वेशन बाय कॉमन सॉल्ट। तो कॉमन सॉल्ट का यूज़ करते हुए भी हम बहुत सारी चीज़ों को प्रिजर्व कर सकते हैं, जैसे कि meat and fish are covered with table salt to check the growth of bacteria. तो मीट एंड फिश को जब कट किया जाता है और इसको जहाँ भेजा जाता है कंज्यूम करने के लिए, उनमें गैप होता है और मीट एंड फिश ऐसी चीज़ें होती हैं जिसको बहुत ज़्यादा समय तक नहीं रखा जा सकता है। अब क्योंकि जैसे फ़िश का एग्जाम्पल लेते हैं, ये सी से पकड़ी जाती हैं और उसके बाद इनको अलग-अलग एरिया में भेजा जाता है। तो जहाँ से पकड़ी जा रही हैं और जहाँ पे इनका कंजम्पशन हो रहा है वहाँ ले जाना भी अपने आप में टाइम कंज्यूमिंग है और इस बीच में ये चीज़ ख़राब हो सकती है। तो ऐसे में अगर हम मीट एंड फ़िश के ऊपर सॉल्ट को अप्लाई करते हैं तो कुछ हद तक ये कुछ समय के लिए बच सकते हैं और इनके ऊपर ग्रो करने वाले जो बैक्टीरिया हैं उनको रोका जा सकता है, जिससे इनको एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाया जा सके और इसको लंबे समय तक कंज्यूम किया जा सके। हालांकि बहुत ज़्यादा लंबे समय तक कंज्यूम नहीं किया जा सकता है, एक एक्सपायरी डेट होगी, पर पहले के मुकाबले ये एक्सपायरी डेट थोड़ी ज़्यादा, अ, एक्सटेंड हो जाएगी। नेक्स्ट है प्रिजर्वेशन बाय शुगर। तो शुगर को यूज़ करके हुए भी हम बहुत सारे फूड आइटम्स को प्रिजर्व कर सकते हैं। The use of sugar reduces the moisture in foods which inhibits the growth of bacteria. तो बैक्टीरिया अगर जहाँ पे भी मॉइस्चर अवेलेबल है वहाँ पे बहुत तेज़ी से ग्रो करते हैं। तो हम शुगर को यूज़ करके मॉइस्चर को रिड्यूस कर सकते हैं और अगर एक बार मॉइस्चर कंट्रोल हो जाता है, कम हो जाता है, तो बैक्टीरिया की ग्रोथ भी रुक जाती है। तो इस तरीके से शुगर को यूज़ करके भी हम बहुत सारी फूड आइटम्स को प्रिजर्व कर सकते हैं। इसका एक एग्जाम्पल तो जैम है। जैम में शुगर को ऐड किया जाता है जिससे इसमें बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोकी जा सके और इसको लंबे समय तक कंज्यूम किया जा सके। नेक्स्ट है preservation by oil and vinegar. Use of oil and vinegar prevents spoilage of pickles because bacteria cannot live in such an environment. तो अगर जैसे हम पिकल्स बना रहे हैं, यानी आचार आपके घर पे बन रहा है, तो आपने देखा होगा कि उस पिकल में आपकी मॉम बहुत सारा ऑयल डालती हैं। तो इसका रीज़न यही होता है कि ऑयल की प्रेजेंस में जो Microorganisms या बैक्टीरिया हैं वो सर्वाइव नहीं कर पाते हैं और इस वजह से जो हमारा पिकल है वो काफ़ी लंबे समय तक चलता है और अभी हमने कोई पिकल बनाया है तो उसको हम दो तीन साल बाद भी कंज्यूम कर सकते हैं। नेक्स्ट है heat and cold treatments. Boiling of milk destroys, मतलब हीट के ट्रीटमेंट से भी हम कुछ फूड आइटम्स को प्रिजर्व कर सकते हैं। एग्जाम्पल है boiling of milk destroys many microorganisms. तो जब हम दूध को लेते हैं तो कुछ समय में उसको हम बॉईल कर लेते हैं। बॉईल करने से मिल्क के अंदर प्रेजेंट जितने भी Microorganisms हैं वो सारे डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। Similarly we should keep food in the refrigerator because low temperature prevents the growth of microorganisms. तो ऐसे ही जब हम खाना बनाते हैं तो हम खाना कंज्यूम तुरंत करते हैं। अगर कुछ खाना बच जाता है जिसको हम बाद में कंज्यूम करना चाहते हैं तो उस खाने को हम रेफ्रिजरेटर में रख देते हैं और इससे ये होता है क्योंकि कम टेम्परेचर पे बैक्टीरिया या दूसरे Microorganisms बहुत अच्छे से फंक्शन नहीं कर पाते हैं, तो ये हमारा जो फूड है क्योंकि कम टेम्परेचर पे रखा हुआ होता है रेफ्रिजरेटर में, तो ये लंबे समय तक इसे हम खा सकते हैं। लंबे समय मतलब सुबह का हम खाना शाम को भी खा सकते हैं। लेकिन अगर हम रेफ्रिजरेटर में ना रखें, बाहर ही रख देते हैं जहाँ पे टेम्परेचर ज़्यादा है, तो ये Microorganisms उन खाने पे एक्ट करके उसको ख़राब कर देते हैं, उसको स्पॉइल कर देते हैं और अगर उस खाने को हम खा लेते हैं तो हमारी तबीयत ज़रूर ख़राब हो जाती है। तो इस तरीके से हम हीट के ट्रीटमेंट से भी फूड को प्रिजर्व कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे हमें एक मेथड बता रखा है जो कि है pasteurisation. Heat the milk for 15 to 30 seconds at 70 degree centigrade. तो पास्चराइजेशन के मेथड में मिल्क को 70 डिग्री सेंटीग्रेड तक हीट किया जाता है सिर्फ 15 से 30 सेकेंड के लिए। Then cool it down suddenly and fill it in the bags, और इसको तुरंत ठंडा किया जाता है और जो मिल्क के बैग्स होते हैं उनमें इन्हें भर दिया जाता है। It stops the growth of microorganisms, और इस मेथड से जो मिल्क है उसमें Microorganisms की ग्रोथ जो है वो रुक जाती है। This process is called pasteurisation, और इस प्रोसेस को ही पास्चराइजेशन कहते हैं, which was first discovered by a scientist named Louis Pasteur. तो लुइस पास्चर ने इसकी डिस्कवरी की थी, यानी इस मेथड की, कि दूध को प्रिवेंट कैसे किया जा सकता है। Pasteurised milk can be consumed without boiling, और जो पास्चराइज्ड मिल्क होता है उसको बिना बॉयल किए भी हम कंज्यूम कर सकते हैं। आपके घर में जो दूध का पैकेट आता है, आप एक बार उस पर पढ़ना, उस पर ज़रूर लिखा होगा पास्चराइज्ड मिल्क। तो इसका मतलब है कि हमारे घर में जो दूध के पैकेट्स आते हैं वो इस प्रोसेस के अंडरगो हो चुके होते हैं और उसके बाद वो हमारे घर में आते हैं। तो उन पैकेट्स को हम अगर चाहें मिल्क कंज्यूम करना तो बिना बॉईल किए भी उन मिल्क को हम कंज्यूम कर सकते हैं, पर फिर भी सेफ्टी के लिए हमें बॉईल कर लेना चाहिए, ठीक है।
नेक्स्ट है storage and packing. Nuts and vegetables are kept in an airtight sealed packet which protects them against microorganisms. तो हमें पता है कि Microorganisms जहाँ पे मॉइस्चर होता है वहाँ पे बहुत जल्दी ग्रो कर जाते हैं। तो अगर हम जैसे नट्स हैं या वेजिटेबल्स हैं उसको एयर टाइट बॉक्सेस वगैरह में सील कर देते हैं या एयर टाइट पैकेट में इसको सील कर देते हैं तो ये थोड़े लंबे समय तक कंज्यूम किए जा सकते हैं, क्योंकि एयर टाइट बॉक्स के अंदर मॉइस्चर नहीं जा पाएगा और अगर मॉइस्चर ही प्रेजेंट नहीं रहेगा तो Microorganisms अच्छे से फंक्शन नहीं कर पाएंगे। तो इस तरीके से जैसे ये नट्स वगैरह आते हैं तो ये पैकेट में आते हैं क्योंकि इनके अंदर मॉइस्चर जाता नहीं है और Microorganisms फिर इसको ख़राब नहीं कर पाते हैं और इस तरीके से इसको भी प्रिजर्व किया जा सकता है। ठीक है, अब इसके बाद हम देखते हैं कुछ क्वेश्चंस। क्वेश्चन नंबर वन है name any two chemical preservatives. तो हमें केमिकल प्रिजर्वेटिव्स के नाम लिखने हैं। तो दो केमिकल हैं, पहला सोडियम बेंजोएट एंड सेकेंड है सोडियम मेटाबाइसल्फाइट। तो ये दो केमिकल्स को यूज़ कर सकते हैं हम और इन यही हैं chemical preservatives. Now question number two, describe any four methods of food preservation. तो फूड प्रिजर्वेशन के यहाँ पे हमें देखो कितने one two three four five, five methods बता रखे हैं। इनमें से आप कोई भी चार मेथड्स को क्वेश्चन नंबर टू के आंसर में लिख सकते हैं। Now question number third is why is more oil and salt added to the pickle. यानी पिकल के अंदर अचार बनाते वक्त ज़्यादा सॉल्ट एंड ऑयल को क्यों ऐड किया जाता है। तो इसका आंसर देखते हैं हम। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर है more oil and salt are added to, to the pickle to preserve it as bacteria cannot live in such an environment. क्योंकि बैक्टीरिया ऑयल एंड सॉल्ट वाले इन्वायरमेंट में ज़्यादा समय तक सर्वाइव नहीं कर पाते हैं और वो फंक्शन नहीं कर पाते हैं, इसलिए हम पिकल में ऑयल एंड सॉल्ट को ऐड करते हैं जिससे हम उनको प्रिजर्व कर सकें और लंबे समय तक इनको कंज्यूम कर सकें। ठीक है, अब हम देखते हैं हमारा फोर्थ। तो फोर्थ क्वेश्चन है name any four things made from mango that can preserve. तो दैट वी कैन प्रिजर्व. तो यहाँ पे हमें चार मैंगो से बनी हुई चीज़ों के बारे में बताना है जिसको हम प्रिजर्व कर सकते हैं और रख के काफ़ी समय बाद भी कंज्यूम कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा। तो इनमें देखो पहला है मैंगो पिकल, क्योंकि जब हम पिकल बनाते हैं तो उसको काफ़ी समय तक रख सकते हैं प्रिजर्व करके। सेकंड है मैंगो आइसक्रीम, इसको भी हम कुछ समय तक प्रिजर्व करके रख सकते हैं। नेक्स्ट मैंगो चीज़ केक, तो इसको भी प्रिजर्व करके रख सकते हैं। एंड नेक्स्ट है आम पापड़। तो ये चार चीज़ें हैं जिनको हम प्रिजर्व कर सकते हैं और ये मैंगो से बनी हुई हैं। ठीक है, तो ये थी आज की हमारी Science की worksheet. आई होप आपको ये worksheet बहुत अच्छे से क्लियर हो चुकी होगी। Thank you.